नमस्कार सभी को, मैं Anil Beniwal Ours Education के इस प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत करता हूं। और इससे पिछली जो वीडियो थी वो बीच में थोड़ा सा रिकॉर्डिंग में उसमें दिक्कत आ गई थी, तो दोबारा से इस वीडियो को बनाने के बाद दोबारा से अपलोड करते हैं ताकि कंप्लीट पेपर जो उसका सोल्यूशन हम कर सकें। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने कि हरियाणा में झाड़ियों के तहत जो है वो कितना क्षेत्र है, तो कितना क्षेत्र हो जाएगा, हो जाएगा एक सौ चौवन किलो वर्ग किलोमीटर। ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर है। अगर हम बात करें आपकी ये कब की 2019 के अंदर एक रिपोर्ट आई थी जो आपकी फॉरेस्ट रिपोर्ट थी, उसके तहत हरियाणा में 0.35% एरिया जो है वो आपका झाड़ियों का, यानी कि आपका कितना एक सौ चौवन पॉइंट दो नौ वर्ग किलोमीटर जो आपका एरिया हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर है। तो इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और बाकी आपसे अगर ये पूछ ले जंगल का यानी वन का अगर पूछ ले तो वो कितना 1602.44 वर्ग किलोमीटर जो है वो हो जाएगा वन का। नेक्स्ट देखिए, एमडीयू महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी कहाँ पे स्थित है? अपनी रोहतक में स्थित हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर है। इसके वाइस चांसलर कौन? राजबीर सिंह जो इसके वाइस चांसलर हो जाएंगे, राजबीर सिंह। इसके अलावा देखिए एमडीयू की अगर हम बात करें तो आपका एमडीयू कौन सी ए प्लस ग्रेड लेने वाली कौन सी सेकंड यूनिवर्सिटी बनी थी, पहली कौन थी? कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी थी, और दूसरी कौन सी आपकी एमडीयू बनी है जिसकी स्थापना कब 1976 के अंदर जो है वो होती है। और ए प्लस ग्रेड पाने वाली पहली यूनिवर्सिटी कौन? कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी, जो आपकी 1956 में जो है जिसकी स्थापना होती है। Right answer option number D जो है रोहतक रहेगा। हरियाणा का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन और सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन जो वो आपका कहाँ पे स्थित है? सबसे पुराना की बात करें, सबसे बड़ा कौन सा? रेवाड़ी का रहेगा। ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर है। और सबसे पहले ट्रेन आपको पता है हरियाणा में 1873 में जो आपकी दिल्ली और रेवाड़ी के बीच में चली थी, तो इसका आपका कौन सा ऑप्शन नंबर बी रेवाड़ी जो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा दिया गया। देखिए W Y C West Yamuna canal जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक स्टेशन जो है ये आपका कहाँ पे लोकेटेड है? यमुना नगर के अंदर जो है ये रहेगा। और पश्चिमी यमुना नहर के ऊपर टोटल पावर किसकी बात करें तो बासठ पॉइंट चालीस मेगावाट पावर के साथ जो है ये आपका यमुना नगर के अंदर है। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखिए, वर्ष 2021-22 में राष्ट्रीय तलवारबाजी प्रतियोगिता जो है ये कहाँ पे आयोजित की जाएगी? यह आपकी लगभग 25 दिसंबर के आसपास बताया गया था, जैसे हम कह सकते हैं 25 से 28 दिसंबर के आसपास, कहाँ पे? सोनीपत के अंदर। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर है। current affairs का क्वेश्चन जो है वो रहेगा, और ये कब की current affairs, तो हम कह सकते हैं नवंबर 2021 में जो इसका उद्घाटन जो है वो किया गया। तो सोनीपत ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर। हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले में किस प्रसिद्ध योग गुरु का जो जन्म हुआ? महेंद्रगढ़ से हम सभी को पता है किसका, बाबा रामदेव जो ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर। बाबा रामदेव, जिनके गुरु का नाम क्या था? आचार्य बलदेव। आचार्य बलदेव जो है वो हो जाएगा बाबा रामदेव के गुरु का नाम। इनके असली नाम, बचपन का नाम क्या? राम किशन जो इनका नाम हो जाएगा।
और इनका संबंध आपको पता है महेंद्रगढ़ के अली सैयदपुर गांव से जो है वो हो जाएगा इनका महेंद्रगढ़ से संबंध। बाबा रामदेव जो है इनके हम कह सकते हैं इन्होंने किसकी पतंजलि की जो वो स्थापना की थी और साथ ही योग के आपके ब्रांड एम्बेसडर कौन बाबा रामदेव रहेंगे। हर साल 21 जून को आपका कौन सा 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है, इसीलिए 21 जून को आपका कौन सा योग अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। योग के ब्रांड एम्बेसडर बाबा रामदेव रहेंगे। और इसके साथ ही बाबा रामदेव की बात करें तो इनकी एक पुस्तक कौन सी Godman to tycoon, Godman to typhoon my life my mission जो है ये पुस्तक जो है किसकी रहेगी बाबा रामदेव की। ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य हरियाणा के किस जिले में स्थित है? भिंडावास की बात करें तो आपका कहाँ पे भिंडावास और खप्परवास दोनों के दोनों आप सभी को पता है कहाँ पे झज्जर में जो है वो हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे वेटलैंड के अंदर शामिल किया गया लेटेस्ट के अंदर भिंडावास को और साथ ही किसको सुल्तानपुर को, ये दोनों के दोनों आपके लेटेस्ट में आपके जो है ऐड किए गए हैं। ये भी current affairs के क्वेश्चन पुलिस के पेपर में पूछा गया। और उसके साथ ही आपको पता है सिरसा के अंदर कौन सा अबूब शहर जो है वो हो जाएगा सबसे बड़ा जो आपका वन्यजीव अभ्यारण्य अबूब शहर, काला तितर की जन्मस्थली जिसको बोला जाता है कुरुक्षेत्र के अंदर। कौन सा छिलछिला जो है वो आपका कुरुक्षेत्र के अंदर हो जाएगा। सबसे छोटा कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य छिलछिला जो है सबसे छोटा रहेगा। रेवाड़ी के अंदर हमें पता है नाहर, नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, रेवाड़ी के अंदर है। लेकिन नाहर स्टेडियम जिसको म्यूर स्टेडियम के नाम से जाना जाता है वो अपना फरीदाबाद के अंदर पड़ेगा। Right answer option number D Jhajjar जो है वो रहेगा। नेक्स्ट देखिए, फौजी जाट मेहर सिंह पुरस्कार जो है हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा हरियाणा की संस्कृति और परंपराओं को बढ़ावा देने के लिए किनके योगदान के लिए दिया जाता है, तो किसके लिए, तो ये आपका लोक गायक के लिए दिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। इनका संबंध की बात करें तो फौजी जाट मेहर सिंह का संबंध सोनीपत से रहेगा। हरियाणा के किस स्थान को भारतीय मुक्केबाजी का पावर हाउस जो है वो बोला जाता है? बॉक्सिंग का पावर हाउस मिनी क्यूबा के नाम से जिसको हम जानते हैं, मिनी क्यूबा के नाम से भी भिवानी को जाना जाता है। इसके साथ इसको छोटी काशी के नाम से भी हम जानते हैं, छोटी काशी। और छोटी काशी आपकी दो हो जाएगी, एक तो आपकी भिवानी है, दूसरी आपकी कैथल है। लेकिन कैथल को आप सभी को पता है नवग्रह कुंड के कारण जो कैथल को बोला जाता है, लेकिन भिवानी को मंदिरों की अधिकता के कारण जो है, मंदिरों की अधिकता के कारण बोला जाता है छोटी काशी किसको, भिवानी को। और भिवानी बॉक्सिंग क्लब भी जो वो आपका कहाँ पे भिवानी के अंदर रहेगा। इसका आपका right answer option number C है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। और 1972 के अंदर स्थापना होती है आपकी भिवानी और सोनीपत दोनों की एक साथ 22 दिसंबर 1972 के अंदर स्थापना होती है। और इसके बाद देखिए नाइन्थ के बाद टेंथ क्वेश्चन आपके सामने। नेक्स्ट दिया गया कि चौधरी देवीलाल जन सुरक्षा बीमा योजना जो है हरियाणा में किस वर्ष शुरू की गई? तो, तो चौधरी देवीलाल जन सुरक्षा योजना, जैसे कि पिछली बार जो वीडियो जो हमारी कैंसिल हुई थी अभी उसके अंदर हमने बात किया था चौधरी देवीलाल, इनकी अगर हम बात करें तो ये कौन आपकी शुरुआत करें, ये सिर्फ याद करने के लिए मैंने आपको बताया था, साथ ही आपको कुछ याद भी हो जाएगा कि अब चौधरी देवीलाल के नाम से कौन स्टार्ट करेगा, या तो आईएनएलडी की सरकार होगी तो करेंगे, या जेजेपी की सरकार होगी तो वो करेंगे इनके नाम पे। बाकी इसके अलावा आपको पता है ना कांग्रेस करने वाली ना बीजेपी करने वाली। तो जैसे उन्नीस सौ बानवे की बात करें तो उन्नीस के अंदर उस समय कौन? तो चौधरी भजन लाल जो वो सीएम थे, तो ये भी इन्होंने नहीं किया होगा। उन्नीस सौ छियानवे के अंदर कौन? भजन लाल की सरकार गई थी और यहाँ पे चौधरी बंसी लाल जो उनकी सरकार आई थी, हरियाणा विकास पार्टी उन्नीस सौ छियानवे में आपको पता है जो शराबबंदी का काम किया था चौधरी बंसीलाल ने, तो ये भी यहाँ पे नहीं करेंगे। दो हज़ार बारह के अंदर किसकी? कांग्रेस की जो है वो सरकार थी, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो है वो हरियाणा के सीएम थे, तो ये भी नहीं करेंगे। तो दो हज़ार तीन के अंदर कौन थे? चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जो है, ओपी चौटाला जो है वो थे हरियाणा के मुख्यमंत्री, तो इन्हीं के टाइम पे किया होगा। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका वो राइट आंसर, चौधरी देवीलाल जन सुरक्षा बीमा योजना हरियाणा में दो हज़ार तीन में शुरू की गई। पुष्पदंत जो है किस साहित्य के महत्वपूर्ण साहित्यकार? जैन धर्म के हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए यानी जैन के आपके जो प्रमुख साहित्यकार हो जाएंगे। साथ ही जैन धर्म के हम कह सकते हैं नौवें तीर्थंकर के रूप में जो ये जाने जाते हैं। और लास्ट कौन थे? चौबीसवें हमने पढ़ा था, चौबीसवें कौन? महावीर स्वामी जो है वो हो जाएंगे, महावीर स्वामी जो है वो हो जाएंगे लास्ट और चौबीसवें तीर्थंकर किसके? जैन धर्म के। ऑप्शन नंबर ए इसका वो राइट आंसर। हरियाणा में ग्राम दर्शन पोर्टल जो है ये आपका कब शुरू हुआ? तो ग्राम दर्शन पोर्टल की बात करें तो कई जगह पे इसका दो हज़ार बीस जो डाटा दिया गया, लेकिन एक तरह से हम कह सकते हैं रिगार्डिंग लॉन्च, ये किसके बारे में? रिगार्डिंग लॉन्च ऑफ, ये लॉन्च के बारे में दिया गया ग्राम दर्शन पोर्टल हरियाणा से जुड़ा हुआ। As aware the Gram Darshan portal has been launch by honourable chief minister on तेईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस। ये आप देख सकते हैं किसके द्वारा, ये आपका हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा जारी किया गया लेटर जो डेवलपमेंट एंड पंचायत डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ है। तो ये आपका लेटर कब का, ये भी देख सकते हैं उन्नीस आठ दो हज़ार इक्कीस का ये आपका है। इसके अंदर दिया गया कि आपका तेईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को आपकी ग्राम जो कौन सी दर्शन पोर्टल जो वो लॉन्च किया गया था, तो इसके अकॉर्डिंग आपका दो हज़ार इक्कीस हो जाएगा। वैसे कई जगह दो हज़ार बीस भी दिया गया। तो देखते हैं इसका बारहवीं का राइट आंसर HSSC क्या देती है। वामन पुराण में कुरुक्षेत्र में बहने वाली कितनी नदियों का उल्लेख है? तो वामन पुराण में टोटल हम कह सकते हैं नौ नदियों का जो उल्लेख है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। और अगर हम बात करें सात क्या हो जाएंगे, तो सात जो फॉरेस्ट का जो है वो वर्णन रहेगा, सात फॉरेस्ट का उल्लेख जो है वो रहेगा, मेंशन किए हुए हैं। तो इसका option number C right answer तेरहवें क्वेश्चन का। गीत गोविंद की रचना किसके द्वारा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो हो जाएगा जयदेव के द्वारा लिखी गई, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। और पुष्कर मेला, पुष्कर मेला कहाँ पे लगता है? तो ये आपका अजमेर हो जाएगा। वैसे अगर पूछे तो आप सभी को पता है कहाँ पे, राजस्थान के अंदर आपका कौन सा, तो पुष्कर मेला लगता है। अगर पुष्कर झील भी आपसे पूछ ले तो पुष्कर झील भी आपकी कहाँ पे, तो वो भी आपकी कहाँ पे हो जाएगी, राजस्थान के अंदर हो जाएगी। The first women film star यानी कि राज्यसभा में मनोनीत होने वाली पहली महिला फिल्म स्टार। राज्यसभा की बात करें तो हमने बात किया था राष्ट्रपति जो वो राज्यसभा के अंदर टोटल कितने मेंबर जो है आपके मनोनीत करता है, तो कितने मनोनीत करता है, कितने हो जाएंगे, तो वो बारह सदस्य जो है वो हो जाएंगे। और यहाँ पे देखिए राज्यसभा के लिए मनोनीत पहली महिला फिल्म स्टार कौन थी? Nargis Dutt, option number A इसका राइट आंसर। नरगिस दत्त कौन, तो आप सभी को पता है सुनील दत्त जो है आपके एक्टर सुनील दत्त, इनके क्या हो जाएंगे? सुनील दत्त जो है इनकी पत्नी है और संजय दत्त जो है, संजय दत्त जो है इनके माता का नाम है। और संजय दत्त से हमें पता है, संजय दत्त हरियाणा में एक अभियान चलाया गया था, बेटा बचाओ नशा भगाओ, बेटा बचाओ नशा भगाओ अभियान जो वो चलाया गया था। और इस अभियान के तहत जो ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया? संजय दत्त को बनाया गया था। सिरसा से जो है ये अभियान आपका चलाया गया था। किसे जो आपका लाल ग्रह रेड प्लेनेट के नाम से जाना जाता है? कौन हो जाएगा? मंगल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर। मंगल क्यों? क्योंकि फेरस ऑक्साइड जो उसकी वजह से हम कह सकते हैं ये मंगल पर जो आपका लाल कलर का दिखाई देता है, वहां पे जो लोह के अयस्क थे वो जंग की वजह से वहां पे जो मिट्टी और वो सारी चीजें वो लाल हो जाती है और इसी की वजह से जो आपका मंगल ग्रह जो वो हमें दिखाई देता है लाल ग्रह के बारे में। शुक्र ग्रह की बात करें तो पृथ्वी के जैसा दिखने वाला एक ग्रह है शुक्र ग्रह जो है, जिसको पृथ्वी की बहन जिसको बोला जाता है, पृथ्वी की बहन जिसको हम बोलते हैं, और साथ ही भोर का तारा, सांझ का तारा भी जिसको बोलते हैं, भोर का तारा, सांझ का तारा जिसको बोला जाता है, वो कौन हो जाएंगे? सांझ का तारा, वो भी आपका शुक्र ग्रह जो वो हो जाएंगे। और अब देखिए सबसे पहले नंबर पे कौन सा है? बुध है, दूसरे पे शुक्र है। ये दोनों के दोनों ऐसे उपग्रह हैं जिनके दोनों के दोनों ऐसे ग्रह है जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। और साथ ही पहले नंबर पे बुध है, दूसरे नंबर पे शुक्र है, लेकिन ये पूछ ले सबसे गर्म कौन सा है तो वो शुक्र आएगा, तो ये ध्यान रख लेना, सबसे ज्यादा गर्म ग्रह शुक्र ग्रह जो है वो हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए आपके सामने दिया गया national flower of India, Bharat का आपका जो है नेशनल फ्लावर कौन सा हो जाएगा? तो आपका राइट आंसर रहेगा कौन सा? लोटस जो है ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर लोटस यानी कमल। और इसके साथ ही हरियाणा का भी आप सभी को पता है, हरियाणा का भी कौन सा, तो हरियाणा का भी आपका लोटस कमल जो है वो हो जाएगा। साइंटिफिक नेम तो हमें ध्यान रखना ही रखना है, क्योंकि HSSC ने आपने देखा होगा किस तरह से हमें ऑप्शन के अंदर आपके डायरेक्ट साइंटिफिक नेम जो वो दे दिए जाते हैं। तो आपका कौन सा नीलुम्बो, नीलुम्बो हो जाएगा, और आपका कौन सा न्यूसीफेरा, ये जो आपका साइंटिफिक नेम जो है कमल लोटस का ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन जो है, यहाँ पे 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन आपका कौन सा जलियांवाला बाग में शांतिपूर्ण तरीके से जो सभा चल रही थी उस सभा के ऊपर रोलट एक्ट के विरोध में जो आपकी सभा थी, रोलट एक्ट जो आपका कब आता है, इक्कीस सॉरी उन्नीस मार्च 1919 को जो है आपका रोलट एक्ट जो है 19 मार्च 1919 है, इसके विरोध में जो आपकी सभा चल रही थी जलियांवाला बाग में अमृतसर के अंदर, इसी के ऊपर गोलियां चलाता है कौन? जनरल डायर यहाँ पे। और इसके बाद बहुत सारे लोग यहाँ पे बेगुनाह लोग मारे जाते क्योंकि उससे बाहर निकलने का सिर्फ एकमात्र रास्ता था। तो इसका आपका अमृतसर जो है ऑप्शन नंबर डी इसका जो है वो राइट आंसर रहेगा। और इसी जनरल डायर को बाद में किसने मारा था? उधम सिंह जो है उसने मार दिया था। देखिए निम्न में से कौन वायु प्रदूषण के प्रबंधन के विकल्प है? कौन से विनिमय मानक हो जाएंगे? उपरोक्त सभी ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे इसका। सीएनजी की full form compressed natural gas हो जाएगा। टेलीविजन रेटिंग एजेंसी के दिशा निर्देशों की समीक्षा के लिए केंद्र के द्वारा गठित समिति के अध्यक्ष कौन है? तो कौन हो जाएंगे? वो हो जाएंगे शशि शेखर वेम्पति जो है ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर। अमिताभ कांत के बारे में हमने बात किया, कौन सीईओ जो है वो हो जाएंगे किसके? नीति आयोग के। नीति आयोग जिसको प्लानिंग कमीशन की जगह पे इसको बनाया गया था, प्लानिंग कमीशन की जगह, एक जनवरी 2015 को जो नीति आयोग की यहाँ पे शुरुआत की जाती है और नीति आयोग इसके अध्यक्ष कौन है कमेंट करके बता देना। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय कैलेंडर के वित्तीय वर्ष की आरंभ तिथि कौन सी हो जाएगी? राष्ट्रीय कैलेंडर के वित्तीय वर्ष की, तो यहाँ पे आरंभ तिथि कौन सी? एक अप्रैल जो है ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर। आरबीआई की जो स्थापना होती है आप सभी को पता है, यंग हिल्टन आयोग जो है, यंग हिल्टन आयोग, इसके तहत एक अप्रैल 1935 को जो आपकी स्थापना होती है आरबीआई की, और जो फाइनेंशियल ईयर जो है वो एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक चलता है। जैसे अपना नॉर्मल ईयर की बात करें तो आपका कौन सा, तो एक जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर, वैसे जो फाइनेंशियल ईयर हमारा कौन सा, तो एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक चलता है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट, दिए गए शब्दों को वर्ण के अनुसार व्यवस्थित करना। सबसे पहले, सबसे पहले कौन सा डक्टाइल आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे देखिए सत्रह बारह थर्टी नाइन, सत्रह को दो से गुणा करेंगे, सत्रह दूनी चौंतीस प्लस में पांच कर देंगे, थर्टी नाइन बन जाएगा। तो बिल्कुल इसके अलावा देखिए दूसरा बारह देर है तो बारह को भी दो से गुणा कर देंगे, बारह दूनी चौबीस प्लस में पांच कर दो उनतीस, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। बाकी इसका और भी यहाँ पे मेथड बन सकता है, जरूरी नहीं है ये कंफर्म हो, लेकिन अभी के हिसाब से यही इसका राइट आंसर होना चाहिए। बाकी अगर आपको कुछ और ध्यान में आता है तो भी आप इसमें बता सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा होगा यहाँ पे, इट वाज वेडनेसडे, यानी एक जनवरी 2001 को बुधवार था, तो एक जनवरी 2004 को कौन सा दिन होगा? देखिए एक जनवरी 2001 को आपका कौन सा वेडनेसडे था, तो 2002 को कौन सा, क्योंकि आपका लीप ईयर नहीं है, सिंपल ईयर है, इसीलिए एक और डे हो जाएंगे वेडनेसडे के बाद थर्सडे, उसके बाद तीन को कौन सा, थर्सडे के बाद आपका फ्राइडे, उसके बाद चार को कौन सा, तो आपका चार को सैटरडे। 2004 को एक जनवरी 2004 को पूछा गया तो आपका सैटरडे शनिवार हो जाएगा। अगर आपसे ये पूछ लेता कि 2005 को आपका कौन सा दिन होगा तो आपको ध्यान रखना है 2004 के अंदर आपका लीप ईयर है, यानी कि अगले में दो और डे हो जाएंगे, तो यहाँ पे 2005 के अंदर सैटरडे के बाद संडे ना होकर मंडे आएगा, जो कि ध्यान रख लेना 2005 में। यहाँ पे कौन सा शनिवार, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। दस बजकर पैंतीस मिनट पर घड़े की घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच का एंगल जो है वो कौन सा हो जाएगा, तो डायरेक्ट आप फॉर्मूला लगा दो कौन सा, ग्यारह बटा दो एम माइनस में थर्टी एच, एच आपका कितना यानी कि तीन सौ माइनस में ग्यारह बटा दो यानी कि ग्यारह और पैंतीस की गुणा करेंगे तो ग्यारह पंजा पचपन तीन ग्यारह तीन तैतीस और पांच अड़तीस बटा में दो यानी कि छह सौ में से तीन सौ पचासी माइनस कर दो कितना, दो सौ पंद्रह बटा दो, ऑप्शन ए जो इसका राइट आंसर एक सौ सात पॉइंट पांच। अगर ऑप्शन में एक सौ सात हमें ना दिखाई दे तो इसको तीन सौ पंद्रह में से माइनस कर देना, क्योंकि हमें पता है अगर घड़ी की अगर हम बात करें तो अगर ये घड़ी आपके सामने ये बना रही है तो एक एंगल ये बना रही है तो दूसरा ये भी तो बना रही है, तो अगर आपके सामने एक एंगल जो हमें हमारा आंसर आता है वो ऑप्शन में ना दिया हो तो हम उसको तीन सौ साठ से माइनस करके भी आंसर जो है वो दे सकते हैं। देखिए यदि किसी भाषा में एक्टिव को आपका ये बोला जाता है तो आपका इफेक्ट को क्या बोलेंगे? देखिए ए जो है सबसे पहला वो लास्ट में लिख दिया, ई जो है सबसे लास्ट का वो पहले लिख दिया, तो इसी में भी कर दो, टी और ई जो वो आ जाएगा, टी और ई के अकॉर्डिंग ये भी कट गया, ये भी कट गया। अब देखो उसके बाद सी के बाद डी यानी एफ के बाद जी आ जाएगा और एफ के बाद जी आ जाएगा, T G G, option number A right answer रहेगा। समान पैटर्न का अनुसरण करते हुए हमें ये बताना है, देखिए ए के बाद सी उसके बाद ई यानी कि एक एक छोड़ के लिख दिया, F G H I J K यानी कि के आ जाएगा, उसके बाद बी सी और डी ई एफ जी यानी कि के जी के जी एम, के जी एफ नहीं के जी एम, के जी सॉरी के जी एम हो जाएगा यहाँ पे, ये वाला ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे 28 क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिए आपके सामने कि एक व्यक्ति जो है घर से, घर की स्थिति से पूर्व की ओर जाता है, कर देना इसका राइट आंसर 29, वैसे भी कर लिया हमने पहले भी इसको। 29 का राइट आंसर करना क्या आ जाएगा, बिल्कुल आसान सा है। पूजा, रानी, रोहन, सुरेश, टीना, उमंग, विवेक और विला, आठ दोस्त है, एक दूसरे की ओर मुख करके वृत्ताकार घेरे में बैठे हैं। वैसे तो कर ही नहीं तीसरी बार इस क्वेश्चन को, लेकिन फिर भी देख लेते हैं। देखिए आठ पर्सन यहाँ पे बैठे हैं तो हमने इसको बैठा लेते हैं। देखिए विवेक जो वो रानी के दाएं से तीसरा, यहाँ पे विवेक है, ये रानी के दाएं से तीसरा यहाँ पे बैठ जाएगा, और उसके बाद रोहन के बाएं दूसरा, तो यहाँ पे आपका रोहन जो है वो हो जाएगा, ये आपकी रानी हो जाएगी यहाँ पे देखिए। और उसके बाद सुरेश, रानी जो टीना के बाएं, रानी जो वो टीना के बाएं दूसरी, तो यहाँ पे टीना हो जाएगी, टीना यहाँ पे कौन सा, सुरेश जो वो यहाँ पे बैठा है, सुरेश यहाँ पे। और उसके बाद देखिए पूजा जो है वो रोहन के बाएं नहीं है, पूजा जो रोहन के बाएं नहीं है तो यानी दाएं हो जाएगी, तो बाएं यहाँ पे विला बैठेगी, विला के क्या पूछा गया, तुरंत दाएं पूछा तो वो रोहन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे इसको कर लेना, बाकी थोड़ा बहुत रहता है तो। भारत कर्नाटक बेंगलुरु, भारत जो है कर्नाटक बेंगलुरु, यानी कि बेंगलुरु क्या है, कर्नाटक की राजधानी, यानी कि कर्नाटक क्या है, भारत का एक स्टेट। भारत में आपका कर्नाटक पड़ता है और इसी कर्नाटक में आपके सिलिकॉन वैली पड़ती है जिसको बेंगलुरु के नाम से जाना जाता है। Option number D right answer रहेगा थर्टी वन का। इमर्ज को कितने अक्षरों के किस किस तरह से लिख सकते हैं, देखिए टोटल कितनी है, छह है, तो छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक लिख दिया। अब देखो ई कितनी बार है, एक दो तीन, तो तीन फैक्टोरियल नीचे लगा दो, तीन गुणा दो गुणा एक, तो इससे तो ये कट जाएगा, छह पांच तीस चौके एक सौ बीस, ऑप्शन नंबर ए जो है वो थर्टी टू का राइट आंसर रहेगा। आधार 10 सेंटीमीटर, ऊंचाई 12 सेंटीमीटर, सेम पिछले पेपर के पैटर्न के बेस पे क्वेश्चन है। पैरेललोग्राम समांतर चतुर्भुज की बात करें तो डायरेक्ट आपका फॉर्मूला बेस है, base into height is equal to area होता है, क्षेत्रफल होता है। अब देखो अब की बात करें तो HSSC क्वेश्चन जो पूछ रही है आपके सामने, थोड़ा बहुत मेंसुरेशन ज्योमेट्री के भी क्वेश्चन पूछ रही है और बाकी क्वेश्चन ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बस डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, तो हमें फॉर्मूले बस ध्यान रखने हैं। देखिए और बाकी जितने भी हम पेपर करेंगे उसके द्वारा सारे के सारे फॉर्मूले हमें याद हो जाएंगे, ये गारंटी है। अब देखिए बेस इंटू हाइट आपका एरिया है तो दस गुणा बारह एक सौ बीस, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर थर्टी थ्री का। नेक्स्ट देखिए थर्टी फोर आपके सामने, ये क्वेश्चन तो आसान ही है, इसको जब हम सोल्व करेंगे तो बिल्कुल बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे टू सेवेंटी एट यहाँ पे।
एचसीएफ निकालना है, आपके सामने ये तीन फ्रैक्शन दे रखे हैं। जब देखिए एचसीएफ निकालना है तो ऊपर वाले का हम क्या निकालेंगे? एचसीएफ निकालेंगे। नीचे वाले वैल्यू का क्या निकालेंगे? एलसीएम निकालेंगे। अब यहाँ पे अगर एलसीएम दिया होता तो ऊपर वाले का एलसीएम निकाल लेते, नीचे वाले का एलसीएम एचसीएफ निकाल लेते। तो यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ऊपर वाले में कॉमन क्या है? तो बताओ पाँच, दो और दो में क्या कॉमन है? कुछ भी कॉमन नहीं है तो एक हो जाएगा। एलसीएम निकालो नीचे पांचों के बीस तो एक बटा बीस ऑप्शन नंबर बी जो है वो रहेगा। एक बस जो है एक वर्ग के चारों ओर 200 200 300 300 वर्ग किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है। औसत गति हमें बतानी है। एक वर्ग हम बना लेते हैं और इसमें आप देखोगे, देखिए ऐसी वैल्यू हमें यहाँ से फाइंड, या तो आप किस, कुछ भी मान लो, ए मान लो, ए मान के करोगे तो थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन पड़ जाएगा उसके अंदर। लेकिन आप क्या करो, यहाँ से आप मान लो ऐसी वैल्यू जो आपकी इन दोनों से भाग हो जाए, देखिए इन सभी से 200 200 300 300 क्या हो सकती है, 600 हो सकती है, तो हम 600 मान लेते हैं। तो 600 आपकी ये, ये भुजा भी 600 है, ये भी 600 है और ये भी 600 और ये भी 600। अब देखो 600 के आप 200 से भाग करोगे तो कितना हो जाएगा, तीन बनेगा। सबसे पहले तीन, उसके बाद इससे करोगे, इससे भी तीन घंटे, इससे भी तीन घंटे, इससे भी दो, इससे भी दो। टोटल टाइम कितना लगा, देखो तीन और तीन छह और चार कितना, दस घंटे टाइम लगा। दूरी कितनी है तो देखो छह, छह सौ, छह सौ, छह सौ, छह सौ, चार गुणा कर दिया तो चौबीस सौ दूरी है, दस घंटे में कवर की है, कितना 240 किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट आंसर रहेगा। दूध घी की कीमत 120 रुपए प्रति किलो है, इसे 60 रुपए प्रति किलो के वनस्पति तेल के साथ मिलाकर एक दुकानदार मिश्रण को 108 रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचता है, जिसे 20 परसेंट, एक सौ आठ पर देखो, 108 पर उसको 20 परसेंट का लाभ होता है, यानी 108 किसकी है, 120 परसेंट की वैल्यू है। यहाँ से हमारे पास कितना कि वो चीज उसको कितने में पड़ी है, कॉस्ट प्राइस उसका नब्बे रुपए जो है वो हो गया। अब देखो 120 है, इधर आपका 60 है, इधर 90 लिख लो, मिक्सचर एंड एलिगेशन लगा दो कितना, इधर भी 30 इधर भी 30, यानी कि एक रेशियो एक में जो उसको मिलाया गया है। Right answer option number second यहाँ पे। उसके बाद देखिए व्हाट इज द डिफरेंस, यानी कि आपका दो वर्ष के बाद 5000 की राशि पर 5% की ब्याज की दर से साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज में अंतर क्या रहेगा। इसको देखो, या तो आप इसकी फ्रैक्शन से भी कर सकते हो। दूसरा एक मैंने आपको बताया था, जैसे आपका एक सा, सॉरी दो साल का आपका जो है अगर ब्याज आपकी पांच परसेंट है ना, तो दो साल का एस आई कितना हो जाएगा, तो पांच और पांच दस परसेंट। अगर सेम रेट के साथ दो साल का सी आई अगर निकालेंगे तो कितना दस पॉइंट पच्चीस परसेंट जो है वो हो जाएगा, दस पॉइंट पच्चीस। अब देखो डिफरेंस कितना है पॉइंट पच्चीस का, तो पॉइंट पच्चीस परसेंट निकाल दो, पांच हजार का वो बन जाएगा साढ़े बारह, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी। या दूसरा जैसे पांच हजार रुपए दे रखे, पांच हजार का हम क्या करते हैं, पांच हजार का सबसे पहले पांच परसेंट निकालो, कितना ढाई सौ जो है वो हो जाएगा यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे भी ढाई सौ, उसके बाद यहाँ पे कितना, तो ढाई सौ का भी अगर हम दस परसेंट निकालेंगे तो पच्चीस बनता है, और इसी का पांच परसेंट निकालेंगे तो साढ़े बारह, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे।
फॉर्मूले से भी कर लेना अगर हो जाएगा वैसे भी। समांतर श्रेणी में तीन संख्या एक तीन पांच हमने निकाली थी, उसमें बीच वाली संख्या पूछी गई थी, इसमें सबसे छोटी पूछी है एक, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। अगले पेपर में आपसे पांच पूछ लेगा सबसे बड़ी वाली संख्या। ए एक काम को जो है आपका पंद्रह दिन में करता है, तो ए एक काम को कितने में, तो पंद्रह दिन में कर लेता है। उसके बाद बी प्लस सी जो उसको कितने में, पांच दिन में जो वो कर लेते हैं, और ए प्लस सी मिलकर उसको चार दिन में कर लेते हैं। ए प्लस सी चार में। एलसीएम निकालो कितना, साठ एलसीएम आ जाएगा, पंद्रह चौके साठ और बारह पंजे साठ और चार पे कितना, पंद्रह चौके साठ। जब ए की वैल्यू हमारे पास कितनी है, चार है, और ए प्लस सी की पंद्रह है तो सी की कितनी, ग्यारह हो जाएगी। अगर सी की ग्यारह है और बी प्लस सी की बारह है तो बी की कितनी, एक हो जाएगी। एक एफिशिएंसी के साथ उसको साठ काम करना है, टाइम लग जाएगा साठ दिन, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। देखिए वस्तुओं के आवर्धन के लिए यानी नेम ए डिवाइस जो आपकी मैग्नीफाई करने के लिए ऑब्जेक्ट को किसका यूज करते हैं, तो हम करते हैं दूरबीन का यूज। बिल्कुल दूरबीन का यूज करते हैं हम दूर से देखने के लिए, तो इसका बाइनोकुलर, जिसको बाइनोकुलर, दूरबीन को इंग्लिश में बाइनोकुलर बोलते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। बैरोमीटर किसके लिए यूज करते हैं, कमेंट करना। देखिए ए ह्यूमन ईयर, मानव काल में जो है, मानव काल में नहीं, मानव कान में जो है एक रेंज में आवाज सुन सकता है, यानी कि जो ऑडिबल रेंज हम कह सकते हैं, जो ऑडिबल के बारे में पिछले पेपर में क्वेश्चन आया था, ऑडिबल रेंज क्या होती है, तो वो आपकी कौन सी बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हजार हर्ट्ज तक, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होता, चुंबक किसको आकर्षित नहीं करती, स्टील को भी करती है, कोबाल्ट को भी, निकल को भी, पीतल को नहीं करती। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर रहेगा, कौन सा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। और इसके अलावा पीतल का हम सभी को पता है किसकी मिश्र धातु जो है वो हो जाएगा, किसका मिश्र धातु या एलोय हम कह सकते हैं, किसका बना हुआ है, तो ये आपका टिन, सॉरी कॉपर प्लस में जिंक जो है उसका बना हुआ, कॉपर प्लस में जिंक की आपकी मिश्र धातु कौन रहेगी, पीतल रहेगी, तो ये ध्यान रख लेना। कोबाल्ट की बात करें तो कोबाल्ट साठ हमें पता है कैंसर के उपचार के लिए यूज किया जाता है, और साथ ही कैंसर दिवस कब मनाते हैं, चार फरवरी को हर साल कैंसर दिवस मनाते हैं हम। और इसके अलावा देखिए कोबाल्ट की बात हो चुकी है, हाँ विटामिन की जैसे हमने बात किया था, विटामिन किसके अंदर, तो विटामिन बी बारह जो जिसको किस नाम से, साइनोकोबाल्मिन के नाम से जो है जानते हैं, और इसके अंदर आपका कौन सी धातु, कोबाल्ट धातु जो है वो पाई जाती है, तो ये ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट जो है वो रहेगा। नेक्स्ट देखिए वायु गुणवत्ता सूचकांक के बारे में निम्न में से कौन सा, वायु गुणवत्ता सूचकांक किसके लिए यूज करते हैं, तो ये आपके वायु के अंदर, हवा के अंदर क्या प्रदूषण है, कितना प्रदूषण है, वो चीजें उसमें देखी जाती है। तो यह वायु प्रदूषण मुख्य रूप से हवा में सल्फर की मात्रा का अनुमान लगाता है, वायु प्रदूषण से जुड़ा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे रहेगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिए which acid present in tomato, tomato के अंदर आपका कौन सा एसिड होता है, तो वो हो जाएगा oxalic acid, option number B. जब भी अपने किडनी स्टोन जो होता है, पथरी जिसको हम बोलते हैं आम भाषा में, तो वो पथरी जब होती है तो डॉक्टर क्या बोलता है आपको, जो बैंगन जो है वो नहीं खाने क्योंकि उसमें बीज होते हैं, जो अमरूद जो होते हैं वो नहीं खाने उसमें बीज होते हैं, या टमाटर जो है उसके बीज निकाल के खाने, क्यों? क्योंकि जो क्या किडनी स्टोन होती है, स्टोन जो हम किडनी पथरी जिसको हम बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं आम भाषा में, ऑक्सैलिक, ऑक्सैलिक सॉरी उसको क्या बोलते हैं हमारा कैल्शियम ऑक्सीलेट जो वो बोलते हैं, कैल्शियम ऑक्सीलेट जो है वो बोला जाता है। और ये किससे होती है? क्योंकि ऑक्सैलिक एसिड टमाटर में है तो इसी के बीजों से कैल्शियम ऑक्सीलेट जो किडनी स्टोन जिसको हम बोलते हैं वो होती है। लैक्टिक एसिड, लैक्ट का नाम आ गया तो हमें पता है किसकी बात हो रही है, अपने दूध की बात हो रही है। दूध दही के अंदर लैक्टिक एसिड, एचसीएल कहाँ पाया जाता है? अपने पेट के अंदर एचसीएल एसिड जो है वो पाया जाता है। सिट्रिक एसिड किसमें? आपके सिट्रिक फ्रूट, कौन सा? नींबू हो गया, संतरे हो गए, इन सभी में आपका सिट्रिक एसिड जो है वो पाया जाता है। तो कौन सा? Oxalic acid, option number B इसका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए क्या होता है जब सोडियम की एक गोली पानी में डाली जाती है तो क्या वह आग पकड़ लेती है और हाइड्रोक्साइड बना लेती है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, आपको यह बताना निम्न में से कौन सा रोग संक्रमण अस्वच्छ जल के कारण होता है? कुष्ठ रोग, स्किन हो गया, ट्रेकोमा आइज ये वाला, तो उपरोक्त सभी ऑप्शन नंबर डी जो है ये सारे के सारे आपके अस्वच्छ जल की वजह से हो सकते हैं। निम्न में से कौन से घटक हमारे भोजन में प्रमुख पोषक तत्व है? कौन से? कार्बोहाइड्रेट है, बिल्कुल, लिपिड और प्रोटीन, विटामिन, खनिज, ये सभी हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे लिपिड क्या होता है? फैट होता है, फैट वसा हम जिसको बोलते हैं, फैट। देखिए निम्न में से कौन सा मानव श्वसन तंत्र का अंग नहीं है? श्वसन तंत्र यानी कि वो आपके अंग, वो हमारे बॉडी पार्ट जो हमारे हेल्प करते हैं सांस लेने के अंदर। ट्रैकिया जो है ये हो जाएगा, डायफ्राम अपने लंग्स में हो जाएगा, लंग्स तो होते ही होते हैं। गुर्दा, किडनी जो है ये आपका किसका? तो देखिए ये आपका श्वसन तंत्र यानी कि आपका रेस्पायर जो आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम जो उसका पार्ट ना होकर ये एक्सक्रीटरी सिस्टम का पार्ट है, यानी कि उत्सर्जन तंत्र जो उसका पार्ट हो जाएगा, उस उत्सर्जन तंत्र। अब क्या होते हैं जो हमारी बॉडी से वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालते हैं वो उत्सर्जन तंत्र हो जाएंगे। तो किडनी भी उसका एक पार्ट है, किडनी गुर्दा जिसको हम बोलते हैं, जिसकी सबसे छोटी यूनिट कौन सी? नेफ्रॉन जो है वो सबसे छोटी यूनिट होती है और इसकी स्टडी को क्या बोलते हैं? नेफ्रोलॉजी जो वो इसकी स्टडी को बोलते हैं। तो ये हो गया। अब देखिए ब्लड जो हमारी ब्लड की हम बात करते हैं तो ब्लड क्या करता है? ब्लड तो हमारी बॉडी तक, हमारे मतलब हर एक बॉडी पार्ट तक ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है ब्लड, यानी आरबीसी जो होती है वो हमारे ब्लड तक ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करती है। तो देखिए अब जो अपने फेफड़े जो है ये आपके क्या करते हैं, ये भी ब्लड को क्या करते हैं, प्योरीफाई करते हैं, ब्लड करते हैं प्योरीफाई, यानी कि ब्लड क्या, फेफड़े जो वो क्या करते हैं, ब्लड को प्योरीफाई करते हैं, यानी कि जो कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे ब्लड के अंदर वो बाहर निकाल लेते हैं और इसको ऑक्सीजन देते हैं। अब देखो ऑक्सीजन लेने देने का काम किसका है, हम नाक से सांस लेते हैं, फेफड़ों तक जाती है, वापिस वो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर, यानी कि जो फेफड़े जो वो क्या करते हैं, जो ब्लड के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड लेके उसमें ऑक्सीजन दे देते हैं। बाकी जो गुर्दा जो ये क्या काम करता है, ये छानने का काम करता है, छानने का, यानी कि छानने का मतलब फिल्टर का काम करता है। जैसे कोई भी आपका वेस्ट है या हम पानी डालते हैं छानने के लिए, उसमें जो छलनी जो लगाते हैं, चाय छानते हैं, जो चाय पत्ती जो ऊपर रह जाती है, यानी जो वेस्ट चीजें जो हमारी होती है उसको छानने का काम वैसा काम करता है गुर्दा, किडनी जिसको हम बोलते हैं। तो ये किडनी अगर खराब हो जाए तब क्या करते हैं, वैसे तो एक किडनी की बात करें तो दो होती है, एक अगर खराब हो जाए तो एक पे भी काम चल जाएगा, लेकिन किसी के दोनों के दोनों खराब हो जाए तब क्या होता है, तब आपका डायलिसिस जो है वो होता है। आखिरी स्टेज वैसे इसको बोला जाता है डायलिसिस, लेकिन कईयों के ठीक भी हो जाता है, यानी किडनी ट्रांसप्लांट कराने के बाद वो चीजें सही हो जाती है। देखिए डायलिसिस करने के लिए क्या होता है, जो गुर्दे का काम होता है उसमें क्या है, जो ब्लड जो है अपनी बॉडी में जो ब्लड होता है उसको बाहर, पाइप से बाहर निकाल के, यानी कि हम कह सकते हैं वो ब्लड का फ़िल्टर किसके द्वारा करता है? वो मशीनों के द्वारा जो है वो किया जाता है ब्लड का फ़िल्टर। यानी कि जो उसके अंदर हानिकारक टॉक्सिक सब्सटेंस जो होते हैं, वो सारे के सारे बाहर निकालने ज़रूरी होते हैं तो वो मशीनों के द्वारा किए जाते हैं, वो डायलिसिस होता है। तो इसका आपका गुर्दा option number D, kidney, right answer forty nine question का। इंग्लिश का पोर्शन आ चुका है और सर्वाइल यहाँ पे दे रखा है, इसका मतलब स्लेविश जो है ऑप्शन नंबर बीस का सिनोनिम हो जाएगा। वैग्यू जो दे रखा है इसका आपका कौन सा, तो प्रिसाइज जो है ऑप्शन नंबर बी बनेगा 51 का। और a person who agree to work for the somebody in order to learn skill, skill को आपका सीखने के लिए जो है को काम करने वाला अप्रेंटिस होता है, बिल्कुल आप सभी को पता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे असिस्टेंट तो असिस्टेंट ही होता है, प्यूपिल आपका कौन सा छात्र जो है वो होता है, स्टूडेंट हो जाएगा। और ये आपका जो दे रखा है इसका मतलब आपका क्या सर्वेंट जो है वो होता है, servant. You should abstain, abstain के साथ आपकी कौन सी आपका फ्रोम जो है वो लग जाएगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। और a dead person no longer needs money, पैसों के पीछे मत भागो, पैसे जो है क्या, एक डेड पर्सन, एक जो है मुर्दा आदमी जो है उसको पैसों की ज्यादा जरूरत नहीं होती, सारा का सारा यहीं पे रह जाना है। ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर 54 का। 55 देखिए, to each of our professors we bought a bouquet of roses. तो देखिए यहाँ पे क्या आ गया, ईच आ गया, इसका मतलब क्या, सिंगुलर की बात हो रही है, वो यहाँ पे सिंगुलर आएगा तो यहाँ पे रोजेज के साथ रोज आना चाहिए, पॉसिबल चांस चाहिए, तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए 55 का। My sister can not read unless she dash glasses, तो she wears glasses, option number B 56 का। चूज द करेक्ट स्पेल, तो ऑप्शन नंबर सी इसकी जो करेक्ट स्पेलिंग हो जाएगी। बीटिंग अराउंड द बुश, तो बीटिंग अराउंड द बुश जो है इसका आपका क्या बनेगा 58 का, इसमें जो है आपका कौन सा avoiding the main topic, option number C जो है वो 58 का राइट आंसर रहेगा। देखिए आगे कौन सा हिंदी भाषा के क्वेश्चन यहाँ पे अपने सामने आ चुके हैं। रीना ने कहानी लिखकर पुरस्कार प्राप्त किया, तो ये किस तरह का क्वेश्चन है, किस तरह का आपके सामने वाक्य है, तो ये एक तरह का सरल वाक्य हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब ये सरल है तो संयुक्त वाक्य कौन सा, अगर इसी क्वेश्चन को हमें ये दे दिया जाए तो इस क्वेश्चन का आप क्या बनाओ कि इस क्वेश्चन का आप बनाओ, यहाँ पे अगर ये दे दिया जाए कि इस वाक्य का संयुक्त वाक्य बनाओ तो हम क्या बनाएँगे, रीना ने कहानी लिखी, रीना ने कहानी लिखी और उसे पुरस्कार प्राप्त हुआ या और उसने पुरस्कार जो है वो प्राप्त कर लिया, तो वो आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। लेकिन ये क्या, ये एक बिल्कुल सरल वाक्य है, ऑप्शन नंबर ए इसका जो है वो राइट आंसर रहेगा। बाकी हिंदी की क्लास करेंगे उसके अंदर हम देखेंगे जो आपके HSSC के पेपर का सॉल्यूशन करेंगे हिंदी के क्वेश्चन का, उसमें देखेंगे सरल वाक्य क्या है, संयुक्त क्या है, मिश्र क्या है, डिटेल में बात करेंगे उसके अंदर। जिसके समान जो है द्वितीय नहीं है वो वाक्यांश एक शब्द है, यानी कि जिसके समान द्वितीय नहीं वो कौन सा अद्वितीय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। अनुनासिक के उच्चारण में ध्वनि कहाँ से निकलती है, तो मुँह और नाक से, ऑप्शन नंबर सी। आनंद के उचित आपके पर्यायवाची कौन से हो जाएँगे, तो मोद और हर्ष जो है, ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का यहाँ पे वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, कौन सा? तिरसठ क्वेश्चन यहाँ पे। निम्न में से किसके पास साथ जो है कि शब्द में प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? प्रत्यय कौन से होते हैं? जो शब्द के पीछे लगते हैं, जो शब्द के पीछे लगते हैं, आगे लगते हैं, वो क्या हो जाएंगे? उपसर्ग हो जाएंगे। पीछे लगते हैं वो प्रत्यय हो जाएंगे। अब देखिए इसमें नीडर है तो नी आपका क्या हो जाएगा? उपसर्ग। इसमें भर जो है उपसर्ग, इसमें आ जो है वो उपसर्ग। ऑप्शन नंबर डी जो है वो 63 का वो राइट आंसर रहेगा। उपसर्ग की सहायता से नहीं बना तो right answer option number B, क्योंकि इसमें इक जो है वो प्रत्यय लगा है कि इसमें धार्मिक के अंदर धर्म प्लस इक। अपना पराया जो इसमें समास कौन सा, तो द्वंद्व समास हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जहां पे भी हाइफन लगा हो बीच में, मतलब द्वंद्व समास की बात की जा रही है, ऑप्शन नंबर ए जो है वो रहेगा। नेक्स्ट देखिए, आपको सही बताना है कौन सा गलत। देखिए अंश का मतलब हिस्सा है और अंश का मतलब कंधा होता है, या अंश का मतलब हम घोड़ा भी बोल सकते हैं। अनिल का मतलब हवा है और अनल का मतलब आपका आग होता है। अपेक्षा का मतलब इच्छा है, उपेक्षा का मतलब निरादर है। अवलंब, अवलंब का मतलब आपका क्या होता है? सहारा जो है वो आपका अवलंब का मतलब होता है। अभिलंब का मतलब आपका विलंब ना होकर शीघ्र होता है। तो इसका क्या बनता है? सहारा और शीघ्र होता तब ये सही होता। यहाँ पे ये गलत है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। संधि विच्छेद आपको बताना है। देखिए मरण प्लस में आसन होता तो ये मरणासन होता, ये सही हो जाता। यथा प्लस में अर्थ नहीं, यथा प्लस में अर्थ होता तब ये सही होता। वीरांगना बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है 67 का वो राइट आंसर। एमएस वर्ड में प्रिंट व्यू को दर्शाने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्ट की का उपयोग करते हैं? प्रिंट व्यू, प्रिंट देने के लिए तो कंट्रोल प्लस में पी जो वो यूज करते हैं हम, लेकिन प्रिंट व्यू लेने के लिए control plus alt plus I जो उसका यूज किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए आपके सामने what is the function of an operating system. Operating system जो उसका काम क्या है? देखिए manage computer resources very efficiently, तो ये तो काम है बिल्कुल। बाकी आप देखोगे take care of scheduling job ex, जो आपका एग्जीक्यूशन या मैनेजेस द फ्लो डाटा, ये देखिए ये वाला जो काम है ना ये कंट्रोल यूनिट का काम है। तो आई थिंक राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए 69 का। बाकी देखते हैं क्या HSSC राइट आंसर देती है। आप इसके लिए एमएस एक्सेल फॉर्मूला पैलेट का जो उपयोग करते हैं, यानी एमएस एक्सेल फॉर्मूला पैलेट किसके लिए यूज किया जाता है? Create and edit formula contain function, option number B इसका वो राइट आंसर। साइंस और हम कह सकते हैं साइंस और कंप्यूटर, साइंस और कंप्यूटर जब वो कोशिश ये करो कि थोड़ा सा इंग्लिश भी पढ़ने की कोशिश करो, क्योंकि इंग्लिश में थोड़ी सी चीजें आसान से समझ आती है। Which of the following is not the basic component of system software. तो देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, लैंग्वेज तो गेम सॉफ्टवेयर जो वो नहीं होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए इलेक्ट्रो सिलेक्ट, ओके ये आपके कौन से, तो ये आपके सब्जेक्ट से जुड़े हुए क्वेश्चन है, हमें ये बताने। देखिए which of the following metal has higher thermal conductivity, किसकी उच्च तापीय चालकता जो है वो ज्यादा होती है, तो कौन? कॉपर हो जाएगा, तांबा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। इसके बाद दूसरे की बात करें तो दूसरे नंबर पे कौन आ जाएगा, तो दूसरे नंबर पे एल्यूमिनियम, पहले पे तांबा दूसरे पे एल्यूमिनियम, ये आपके हो जाएंगे। बाकी अपने काम के क्वेश्चन है, सिर्फ हम वही वही करेंगे इसके अंदर।
ये आपके सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन है। तो सबसे भंगुर पदार्थ जो सबसे आपका ब्रिटल कौन सा, जो हम कह सकते हैं जो पीटने पर टूट जाता है, आसानी से टूट जाता है, ढलवा लोहा हो जाएगा। तो पंडित जसराज, ओके, यहाँ पे देखिए 82 question, Pandit Jasraj was famous. Pandit Jasraj जो है इनका संबंध आपका कहाँ से है? तो आप सभी को पता है कहाँ से हो जाएगा। पंडित जसराज का संबंध पीली मंदोरी से जो है वो रहेगा। पीली मंदोरी आपका कहाँ पे? फतेहाबाद के अंदर पड़ेगा। लेकिन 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 हमें ये नहीं पढ़ना, क्यों? क्योंकि HSSC क्या मानती है, हर बार हिसार जब वो राइट आंसर मानती है तो हमें हिसार ही राइट आंसर करके आना है, हर बार हिसार मानती है। पंडित जसराज इनका संबंध किससे है? तो आ, कौन सी मेवाती घराने से जो है वो इनका संबंध रहेगा। ये HSSC ने क्वेश्चन पूछा था क्लर्क के पेपर के अंदर, मेवाती घराने से संबंधित पंडित जसराज। और ऑप्शन नंबर ए भारतीय शास्त्रीय गायक जो है ये, इनको काफी सारे सम्मान भी मिल चुके हैं इनको। और इसके अलावा अगर हम बात करें पंडित जसराज, जिनका संबंध हमने पढ़ ही लिया, मेवाती घराने से ये संबंधित है। और इनके नाम पर जैसे कि हमने बात किया था पहले भी, मंगल ग्रह है एक, एक बृहस्पति ग्रह, मंगल और बृहस्पति इन दो ग्रह के बीच में आपके कौन से यहाँ पे क्षुद्र ग्रह जो वो पाए जाते हैं, क्षुद्र ग्रह। और इन्हीं क्षुद्र ग्रह में से एक ग्रह का नाम जो है वो पंडित जसराज जो है, इनके जन्म तिथि, जन्म डेट के हिसाब से इनका नाम रखा गया अट्ठाईस जीरो एक उन्नीस सौ तीस करके कुछ इनकी जो है डेट है, जन्म बर्थ डेट है, उसी के नाम पर जो है उस क्षुद्र ग्रह का यहाँ पे नाम रखा गया। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। भारतीय शास्त्रीय गायक जो है वो रहेंगे। अटल बिहारी वाजपेयी जो है उनके बारे में हमने बात की थी, कब 25 दिसंबर को जो है हम कह सकते हैं जो पोखरण जो परमाणु परीक्षण जो हुआ था राजस्थान के पोखरण के अंदर, वो किसके टाइम में हुआ? अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम 25 दिसंबर। हरियाणा में हम जो है सुशासन दिवस मनाते हैं, ये HSSC ने क्वेश्चन पूछा था, सुशासन दिवस ये हम कह सकते हैं गुड गवर्नेंस डे जो गुड गवर्नेंस डे ये हम कब मनाते हैं, हरियाणा कब मनाता है? तो हरियाणा भी मनाता है और भारत भी मनाता है। कब? हर साल 25 दिसंबर को जो मनाया जाता है। 23 दिसंबर को हमारा कौन सा होता है? 23 दिसंबर को किसान दिवस मनाते हैं चौधरी चरण सिंह की याद में। और यहाँ पे देखिए कौन सा पंडित है आपका जो अटल बिहारी वाजपेयी जो है, इन्होंने जो पंडित जसराज जो है इनको किस नाम से संबोधित किया था? तो इनको रसराज के नाम से जब वो संबोधित किया था या बोल, बोला था, इनको रसराज के नाम से बुलाया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। और हरियाणा में तीसरी बार राष्ट्रपति शासन कब लगा? पहली बार आप सभी को पता है 1967 के अंदर लगा, दूसरी बार 1977 10 साल के बाद, और उसके बाद इक्यानवे के अंदर तीसरा। याद रख लेना सतासठ सतहत्तर इक्यानवे तीन बार जो हरियाणा में राष्ट्रपति शासन जो है वो लगा है। और इसकी अगर हम बात करें तो ये टोटल 108 दिन जो है ये आपका चला था, 6 अप्रैल से लेकर 23 जुलाई तक, 6 अप्रैल से लेकर 23 जुलाई। क्योंकि अब HSSC अपना जो है स्टैंडर्ड लेवल जो है वो थोड़ा इंक्रीज करिए, हो सकता है ये चीजें भी पूछ ले, तो ये साथ साथ में क्वेश्चन के साथ हम कवर कर लेंगे। इस समय की बात है, तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा, पीएम कौन थे? तो पीवी नरसिम्हा राव जो है, पीवी नरसिम्हा राव जो वो इस समय क्या थे? पीएम थे भारत के। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फरीदाबाद की जो स्थापना किसने की? जैसे कि मैंने पहले भी पूछा था आपसे, राइट आंसर करना, फरीदाबाद की स्थापना जो वो कब हुई? पहली बात तो ये, स्थापना कब हुई तो ये कमेंट करके बताना, 1966 के बाद की बात करें, लेकिन पुराने टाइम की यहाँ पे बात की जा रही है। शेख फरीद जो है, शेख फरीद ने जो है हरियाणा की फरीदाबाद की जब वो स्थापना की थी कब? 1607 ईस्वी के अंदर फरीदाबाद की स्थापना करने का श्रेय जाता है शेख फरीद को। और शेख फरीद कौन थे? तो ये थे जहांगीर जो था ना, जो जहांगीर, अब 1607 का टाइम है, आपको याद होगा, 1605 में जो है आपकी किसकी, तो अकबर की जो मृत्यु हो जाती है उसके बाद सोलह सौ सत्ताईस तक कौन रहता है? जहांगीर रहता है, जिसके बचपन का नाम सलीम था। और इसी का कौन था? कोषाध्यक्ष, इसी का कोषाध्यक्ष था कौन था? शेख फरीद। और इसी ने आपकी किसकी, फरीदाबाद की जो आपकी स्थापना की थी, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा त्योहार मकर संक्रांति के ठीक पहले मनाया जाता है? लोहड़ी जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, राज्य सतर्कता ब्यूरो का कार्यालय यानी स्टेट विजिलेंस ब्यूरो ये आपका कहाँ पे सिचुएटेड है? तो ये आपका रहेगा सेक्टर तेईस पंचकुला के अंदर। सेक्टर तेईस पंचकुला में आपका स्थित है, ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर है। अब पंचकुला में आप सभी को पता है काफी सारे आपके जो है हम कह सकते हैं हेडक्वार्टर है, किस किस के हैं तो हमें पता है haryana police का जो है हेडक्वार्टर आपका कहाँ पे है, तो ये भी आपका कहाँ पे रहेगा? पंचकुला के अंदर। और आपका कौन सा, इसके अलावा कौन सा आपका U H B V N उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड, इसका भी आपका कहाँ पे रहेगा? पंचकुला के अंदर। H P S C Panchkula, H S S C Panchkula, लगभग आपके जो है सिंचाई विभाग का पंचकुला, काफी सारे ऐसे हैं जो आपके पंचकुला में ही जो है मेन आपके जो है ऑफिस हेडक्वार्टर होते हैं। बाकी आपका गुरुग्राम में आपको बताया इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है आपका उसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में दिया गया। हरियाणा को कितने प्राकृतिक स्थलाकृतिक प्रभागों में जो विभाजित किया गया, कितने? पांच भागों में, ऑप्शन नंबर सी 87 का। किस निम्न में से किस नृत्य के रूप की जड़ें जो है महाभारत काल से? सबसे प्राचीन नृत्य हरियाणा के अगर बात करें, पूछा जाए कौन सा? धमाल नृत्य जो है जो पुरुषों के द्वारा चांदनी रात में फसल के पकने के बाद किया जाता है, धमाल नृत्य, ऑप्शन नंबर ए। पुरुष प्रधान जो है वो नृत्य हो जाएगा। खोड़िया की बात करें तो ये महिला प्रधान नृत्य जो है वो हो जाएगा। खोड़िया नृत्य कब किया जाता है? जब विवाह के अंदर, विवाह के अंदर नहीं, विवाह में जो है जब विवाह होता है उस समय बारात लेकर जब लड़का चला जाता है तो पीछे से महिलाएं जो आपका नृत्य करती है वो खोड़िया नृत्य होती है। एक होता है खेड़ा, दोनों ध्यान रखना। अब देखो खेड़ा में कितने शब्द है? दो, और दुख में कितने हैं? दो। वैसे तो सुख में भी दो, लेकिन हमें ध्यान रखना है। देखिए खेड़ा दुख यानी कि बुजुर्ग व्यक्ति के मरने पर जो नृत्य किया जाता है हरियाणा में वो होता है खेड़ा नृत्य। गुगा नवमी पे आपका भादव माह की नवमी को गुगा नवमी जो वो आपकी भादव माह की नवमी में, तो इसमें आपका कौन सा छड़ी नृत्य जो वो किया जाता है, छड़ी नृत्य गुगा नवमी पे किया जाता है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल डोरा मुक्त योजना जो है सबसे पहले किस गांव में शुरू की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ये आपकी किससे जुड़ी हुई है, आपकी जो भूमि पटवारी से जुड़ी हुई आपकी ये कह सकते क्वेश्चन बनेगा।
लाल डोरा मुक्त ग्राम योजना, यानी कि जो गांव के अंदर जो एक घेरा बना होता था, जो एक हम कह सकते हैं लाल डोरा बना होता था, उसके अंदर की जितने भी घर होते थे, जितनी भी जमीन थी, उसकी रजिस्ट्री नहीं होती थी, यानी उसका मालिकाना हक किसी के पास नहीं था। जिसके पास वो है, जो उसके ऊपर कब्जा करके बैठा है, वो जगह उसी की है। तो ये होती है आपकी लाल डोरा, और अभी इस लाल डोरा को खत्म किया जा रहा है और इसके तहत आपकी कौन सी स्वामित्व योजना जो है वो शुरू की जा रही है। स्वामित्व योजना ये आपकी लाल डोरा मुक्त के तहत है, स्वामित्व योजना। इसके तहत प्रॉपर्टी कार्ड जो वो दिए जा रहे हैं, प्रॉपर्टी कार्ड यानी कि जो जमीन जो उसके आपके मालिकाना हक दिए जा रहे हैं, जो जिसकी वो जगह है। कहाँ से शुरू की गई? सिरसी से। सिरसी कहाँ पे? करनाल के अंदर पड़ता है। और ये जितने भी आपके इस तरह के डाटा है जो आपके ग्राम सचिव पटवारी, कैनल पटवारी से जुड़े हुए हैं, इसकी पीडीएफ तैयार की हुई है। हैंड रिटन नोट्स आप जाकर वो जरूर देखें। HSSC के एग्जाम में आपको वहां से क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे। नहरी पटवारी आपका जो आपका लैंड पटवारी जो है, और इसके साथ ही ग्राम सचिव जो है, इन तीनों से जुड़े हुए कॉमन नोट्स जो है वो बनाए हुए हैं, वो एक बार जरूर पढ़ लें, एग्जाम में आपको जरूर देखने को मिलेंगे। कौन सी झील जो हरियाणा में स्थित है? देखो दमदमा कहाँ पे है? तो गुरुग्राम के अंदर है, तो बिल्कुल है गुरुग्राम में। खलीलपुर कहाँ पे है? ये भी आपका गुरुग्राम में है। और आपका कौन सा तीसरी? सुल्तानपुर भी अपनी गुरुग्राम के अंदर। कोटला आपका संगीना, ये सारी की सारी ये कहाँ पे? नूह मेवात के अंदर हो जाएगी। हमने बाकी पढ़ा था कौन सा, बड़खल झील, सूरजकुंड, या कहाँ पे है? फरीदाबाद के अंदर। तो उपरोक्त सभी जो वो राइट आंसर हो जाएगा, option number D. 90 question complete है। और क्लास जैसे कि मैंने आपको बताया अपनी तरफ से 100% एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चन करवाए जाते हैं। बाय चांस एक आधा मिस्टेक हो जाए तो उसके लिए पहले से सॉरी। बाकी कमेंट कर देना जिनको भी ये लगे कि हाँ इस क्वेश्चन में डाउट है। और उम्मीद करता हूँ क्लास अच्छी लगी होगी, आपने अपने नोट्स भी बना लिए होंगे। नोट्स बनाना आपका काम है, नोट्स बनाओगे तभी आपको आने वाले एग्जाम्स में फायदा मिलेगा। और जिस तरह से पेपर का सॉल्यूशन जो पहली बार जुड़े हैं वो पेपर का सॉल्यूशन अगर देखना है HSSC के, इसी तरह से हमने सारे पेपर का सॉल्यूशन कर रखा है। Playlist जाकर आप जरूर चेक करें, सब्जेक्ट वाइज भी आपको मिल जाएगा और पेपर वाइज भी आपको वहां पे मिल जाएगा। तो उससे अपने नोट्स बनाए। HSSC के जितने भी 2021 के अंदर 100 प्लस पेपर जो कवर करवा चुकी है HSSC, उन सभी के नोट्स अपने टेलीग्राम चैनल पे Ours Education के नाम से जो है वो रहेगा। वहां पर आपको सारे के सारे नोट्स जो वो मिलेंगे, पेपर जो है वो मिलेंगे 2021 के HSSC के। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें, वीडियो के बारे में अपना रिव्यू भी दे दिया करो ताकि थोड़ा सा मोटिवेशन मिले और नेक्स्ट क्लास अच्छे से जो है वो बनाई जा सके। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।